सख्बार ने थेख्बागत आपके अपने चैनल प्लस एस्टेडी ने के पर दूस्तो एक ब़र फिर से। आप इया पर प्र फिर से आप है प्रामेडिकल के लिए वेक बैकेंसी जारी कर दी गई तर्साइफ्फल, यहां पर देख दोस्तो इस्टाप नर्स के लिए भी इसमें बेकेंसी रखे गई है सेक्रूइटी ओपिशर के लिए भी इसमें बेकेंसी जारी की गई है पंच कर्मा टेक्निशन के लिए भी इसमें बेकेंसी दुस्तो जारी की गई है ड्रेशर के लिए बायो मेडिकल इंजीनियर के लिए दोसमें वेकिंसी जारी की गई है प्लमबर के लिए लेक्टरीशियन कार करेंगे तो आप वीडियो को दोस्तों लाज तक देखना न भूलें हम पूरी डीटेल को इसमें देखेंगे जैसे कि आप देख सकते हैं यह वेकिंसी किसके दुवारा जारी की गई है ब्रॉटकास्ट इंजिनिरिंग कंसल्टेंट इंडिया लिमिटेट के दुवारा और इस दुस्तों कॉंट्रेक्ट बेसिस और आउट सोर्स बेसिस यह वेकिंसी जारी किये गई है मेडिकल ऑपीसर की बात करें च्छे पदों पर वेकिंसी है जिसमें 75,000 इसकी सेलरी रखे गई है एमडी एमेस इसमें एपलाई कर सकते हैं योगा थरपिष्ट के लिए आप देख सकते हैं एक पद है और फुल टाइम रेगुलर पीजी डिग्री इन योगा में एमेसी योगा फ्रॉम रिकोगनाइज उनिवर्सिटी बिद मिनिमम 55 परसेंट मार्क होना चाहिए फाइबर प्रॉफेशनल वर्क एक्स्पीडेंस मांगा गया इसमें सांती दुस्तों पचास जार इसकी सैली रखी गई है और आइटी इंजीनियर के लिए एक ही पद है दुस्तों जिसमें BCS, BCA, BSC कम्पूटर से मांगा गया फर्स्ट क्लास डिप्लोमा और कम्पूटर इंजीनिरिंग इनफोर्मेशन टेक्नलोजी ओप लिस्ट थ्री एर्स फूल टाइम डूरेशन एट लिस्ट तू एर्स फूल टाइम डूरेशन केस ओप लेटरल एडमिनिशन डिप्लोमा को की गई है बेसी नर्सिंग, देसी नर्सिंग, आयरवेदा फ्रॉम रिकोगनाई उनिवर्सिटी इंस्ट्यूट विट टू एर्स एक्स्पिरेंस इसमें रख मांगा गया है और मेसी नर्सिंग बाले भी इसमें एपलाई कर सकते हैं दूस्तों डिप्लोमा इन नर्सिंग य एक पर है जिसमें एक सर्विसमें बिट फाइवेर्स एक्स्पिरेंस सेंट्रल इस्टेट गवर्मेंट सीपी एस यू सेंट्रल पुलिस स्पोर्स में जिन्होंने किया है वो एपलाई कर सकता है 3500 इसकी सेली रखी गई है फार्मेशिस्ट के लिए रेख सकते हैं दूस्तो फाइवेर्स एक प्रोफेशनल एक्स्पिरेंस एं रेपूटेट इंस्ट्टूट से और या हॉस्पिटल से मांगा गया है साथी दूस्तो 28000 इसकी सेली रखी गई है पंच कर्म टेक्निशन के लिए देख लेते हैं मेल और फीमेल में एक एक परने दो पर टोटल है टेन प कर्म टेक्निशन का इसमें मांगा गया है तो यह टेक्निशन के लिए वेकिंसी है दोस्तों जिसमें 24,000 सेली रखी गई है ड्रेशर के लिए इसमें एक पद है दोस्तों 10 प्लस पास यानि 10 भी पास रेकोगनाज़ बोर्ट इसकूल से और साइटिक विट फ्रॉम सेंट इसकटिल में विसरी रखी गई है बायमेडिकल इंचीनर के लिए इसमें गाया मांगा गया है मिनिमंग बेकेज。」 iyक मांगा में लेबर देपार्टमेंट relevant field में मांगा गया है इसी में भी दोस्तों जो minimum जो baggage रहेगा पर labor department government of goa के साफ़ से इसमें salary दी जाएगी और carpenter के लिए भी एक पद है आई टी आई deployment relevant field में किया है तो apply कर सकता है तो यह पूरे यहां पर पदों पर पूरी detail दी गई है पेंटर के लिए दोस्तों आई टी आई मांगा गया है गार्डनर के लिए भी दुस्तों आपर आडवी पास from any recognized word और tourist experience मांगा गया है MTS में दोस्तों 12 पास any recognized word में और computer knowledge होना चाहिए data entry operator के लिए तीन पद है bachelor degree in any discipline from recognized word university civil engineer के लिए एक पद है दुस्तों बी वी टेक वाले अपलाई कर सकते हैं 30,000 इनकी salary रखी गई है electrician engineer के लिए दुस्तों एकी पद है जिसमें 3400 इसकी salary रखी गई है वी टेक वी वाले इसमें apply कर सकते हैं तो यह पूरे पद हैं पर जारी किये गए जो www.becil.com इसकी site पर दुस्तों आपको पूरी डीटेल आपको मिल जाएगी online के माद्यम से दुस्तों आप यहां पर आविदन करेंगे online form भरे जाएंगे और इसी site पर आप जाके दुस्तों यहां पर online form भर सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको कोई technical problem आता है तो यहां पर यह email id दी गई है और यहां पर help line number दिया गया है जो आप call करके पूछ सकते हैं लाश्ट डेट जो दी गई है submission application form की वो 5-10-2022 रखी गई है तो यह online form भराए जाएंगे दुस्तों यह पूरी detail आपके साथ हमने साजा की इसका अगर officially PDF आपको चाहिए तो आप हमारे telegram चैनल को जोइन कर लेजिए इस वीडियो के description box में हमारे telegram चैनल की link दी गई है वहा अपने दूस्तों के साथ सेयर करना न भूलें यह पूरी detail थी आज के लिए इतना ही मिलते हैं next video में thank you so much